हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा मैथ्स का चैप्टर सोलह जिसका नाम है प्रिपरेशन फॉर एल्जेब्रा, ये हम करने वाले हैं। ठीक है, इसका हम problem set fifty four करेंगे। ओके, ये मैं अच्छे से आपको सॉल्व करवाऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा, इसके लिए वीडियो आप आखिरी तक जरूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के भी वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तो देखो हमारा मैथ्स का पोर्शन कंप्लीट होने वाला है। तो अभी आप सिक्स स्टैंडर्ड में जाओगे तो मैं सिक्स स्टैंडर्ड के भी सारे जो भी इंग्लिश, मैथ्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सब सारे जो भी सब्जेक्ट्स है सब मैं पढ़ाने वाला हूँ। इसके लिए आप सिक्स स्टैंडर्ड में भी हमारे वीडियोस देखना। आपका जैसे ही सिक्स स्टैंडर्ड स्टार्ट होगा वीडियोस आने शुरू हो जाएंगे सारे। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, हमें क्या बोला, प्रिपरेशन फॉर एल्जेब्रा। देखो एल्जेब्रा अभी तक आपने पढ़ा नहीं है। अभी देखो जब आप सिक्स स्टैंडर्ड में जाओगे ना तो आपको एल्जेब्रा एक नया मैथ्स का एक आपको नया कंसेप्ट देखने मिलेगा, जिसमें हम क्या करते हैं, हम नंबर की जगह ना लेटर्स या आप बोल सकते हो एक्सप्रेशन या तो वेरिएबल यूज करते हैं। तो देखो ये थोड़ा आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे उतना ही आपको ईजी लगने लगेगा। ओके, तो चलो शुरू करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर देखो आपको problem set fifty four start करने से पहले एक चीज आपको सीखनी है, वो क्या है, इक्वलिटी। इक्वलिटी क्या होता है, देखो अब समझ लो एक नंबर है, यहाँ पे देखो यहाँ पे मैंने लिख दिया, सॉरी हम नोटबुक में देखते हैं। अभी समझ लो मैंने यहाँ पे लिख दिया, ब्रैकेट में लिखते हैं, ठीक है। एल्जेब्रा में आपको ज्यादातर चीजें ब्रैकेट में लिखनी रहती है। अब देखो यहाँ पे है थ्री प्लस टू, यहाँ पे हमने इक्वल टू का साइन डाल दिया, इक्वल टू क्या, थ्री प्लस टू, उसके बाद equal to sorry ten divided by two, ठीक है। तो अभी देखो इसको सॉल्व करके जो आपको आंसर मिलने वाला है वो क्या मिलेगा। तो यहाँ पे देखो आपको थ्री प्लस टू क्या होता है, तीन में दो ऐड करो क्या मिलेगा आपको, तीन उंगलियां, इसमें दो और ऐड करो, ये दो उंगली क्या आ जाएगा, ये तीन, ये चार, पांच, फाइव होता है। थ्री प्लस टू आपका होगा फाइव, तो आप यहाँ पे फाइव लिख दो। अब देखो ये इक्वल टू का साइन क्यों डाला है हमने, अभी आपको मालूम पड़ेगा, इक्वल टू। अब टेन डिवाइडेड बाई टू क्या होगा, जब आपको आप जब टेन को टू से डिवाइड करोगे आपका आंसर क्या आएगा। तो देखो जब हम डिवाइड करेंगे टेन को टू से, हमारा आंसर क्या आ जाएगा, टू फाइव जार टेन होता है ना, इसको माइनस करो जीरो जीरो, तो हमारा क्वेश्चन क्या आया फाइव, तो मतलब हमारा यहाँ पे आंसर आएगा फाइव।
तो देखो इसको हम बोलते हैं इक्वालिटी, ठीक है। मतलब कि हमें जो सॉल्व करके दोनों साइड का आंसर मिलता है वो इक्वल रहता है, तो इसको इक्वालिटी बोलते हैं। भले से इधर प्लस दिया रहे, इधर डिवीजन दिया रहे हमें, भले से इधर मल्टीप्लिकेशन रहे, इधर सब्ट्रैक्शन रहे, लेकिन आंसर जो हमारा फाइनल अगर सेम आता है तो बीच में इक्वल टू का साइन आता है, इसे हम बोलते हैं इक्वालिटी, ठीक है। आप समझ गए इक्वालिटी क्या होता है। चलो अभी हम हम प्रॉब्लम सेट की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे देखो आपको प्रॉब्लम सेट नंबर चौवन क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपको बोल रहे हैं using brackets write three pairs of numbers whose sum is thirteen, use them to write three equalities. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि हमें तीन पेयर ऑफ नंबर्स लिखने हैं जिसका जिनका सम मतलब जिनको ऐड करने के बाद हमारा आंसर थर्टीन आए, और उसके बाद उनका यूज करके हमें तीन इक्वालिटीज लिखनी है, ठीक है। जैसे कि हमने अभी किया था five is equal to five ये हमारी एक इक्वालिटी हो गई, वैसे ही तीन पेयर ऑफ नंबर लिखना है जिसका सबका आंसर थर्टीन रहे, उसके बाद हमें उनकी इक्वालिटी लिखना है, ठीक है, वो इक्वल है, ऐसा करके हमें तीन इक्वालिटीज देना है। तो कैसे करेंगे हम, मैं आपको बताता हूँ। तो देखो यहाँ पे हमारा प्रॉब्लम सेट चौवन, इसमें क्वेश्चन हमारा जो था वो मैंने लिखा है आपके लिए कि ब्रैकेट का यूज करके हमें तीन पेयर ऑफ नंबर लिखने हैं जिनका आंसर थर्टीन रहे। तो देखो हम कोई नंबर ले आ, कोई भी नंबर लेते हैं जिनका आंसर थर्टीन रहे, क्या करना है, ऐड करके उसका आंसर थर्टीन रहे। सम हमें मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन या तो सब्ट्रैक्शन नहीं करना, सिर्फ ऐड करके उनका आंसर थर्टीन रहे। तो पहला आंसर देखो हमारा आ, पहला क्या रहेगा, चलो हम ले लेते हैं पहला हमारा ट्वेल्व प्लस वन। तो ट्वेल्व प्लस वन क्या होता है हमारा, होता है थर्टीन। ये हमारा हो गया पहला। उसके बाद देखो सेकंड हम क्या ले लेते हैं, चलो हमें तीन नंबर ले, लेने बोला गया है ना, तो सेकंड हम ले लेते हैं सेवन प्लस सिक्स। तो सेवन प्लस सिक्स क्या होता है, थर्टीन होता है, ठीक है। आप कोई सा भी नंबर ले सकते हो, लेकिन उनको ऐड करके आंसर आपका थर्टीन आना चाहिए, ओके। उसके बाद देखो हमारा अगला क्या रहेगा, अब हम ले लेते हैं, चलो हम ले लेते हैं टेन प्लस थ्री ले ले, चलो ले लेते हैं हम टेन प्लस थ्री। तो जो सारे नंबर है इनको ऐड करके हमारा आंसर थर्टीन आने वाला है, ठीक है। तो हमने तीन पेयर ऑफ नंबर्स लिख दिए हैं जिनका आंसर थर्टीन रहेगा। अब हमें इक्वालिटी लिखना है। इक्वालिटी कैसे लिखना है मालूम है आपको कि हमारे ये सारे नंबर्स का जो आंसर आएगा फाइनल आंसर वो सेम है, ये हमें मालूम है। तो हम इक्वालिटी कैसे लिख सकते हैं, तो पहला हम लिखते हैं, पहला हमारा क्या है, ये है देखो twelve plus one equal to seven plus six.
सेवन प्लस सिक्स, क्योंकि हमें पता है ये दोनों का आंसर सेम है तो इसके लिए हम इक्वल लिख सकते हैं दोनों नंबर को। ये हमारी होगी पहली इक्वलिटी। उसके बाद सेकंड क्या आप लिख सकते हो, सेकंड में आप लिख सकते हो, आप अगला वाला नंबर लिख दो। देखो हमने आ, ये इक्वल टू ये लिख दिया है। अब देखो seven plus six equal to ten plus three लिख सकते हो, क्योंकि ये दोनों का भी आंसर सेम आएगा ऐड करके। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं seven plus six equal to ten plus three लिख दिया। अब देखो हमने कितनी इक्वलिटी लिखा है, दो। हमारी पहली जो इक्वलिटी है ये है और सेकंड ये है। हमें कितना लिखने बोला गया है, हमें तीन, देखो थ्री इक्वलिटीज लिखने बोला गया है, तो तीसरी लिखते हैं। तो देखो हमने पहले लिख दिया है twelve plus one is equal to seven plus six और seven plus six is equal to ten plus three, ये हो गई है। अब देखो लिख देते हैं twelve plus one is equal to ten plus three, क्योंकि ये दोनों को भी ऐड करके हमारा आंसर सेम आने वाला है। तो आप कैसे लिख सकते हो, twelve plus one is equal to क्या रहेगा, ten plus three, ten plus three. तो ये हमने लिख दिया तीन इक्वालिटी जो हमें यहाँ पे लिखने बोला गया था। ठीक है, ये हमारा हो गया पहला क्वेश्चन। अभी चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन में देखो क्या बोला गया है आपको। यहाँ पे बोल रहे हैं आपको, यहाँ पे देखो आपको बोल रहे हैं find sorry find four pairs of numbers, one for each of the operations addition, subtraction, multiplication and division that make the number eighteen. Write equality for each of them. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि हमें चार पेयर ऑफ नंबर लिखने हैं जिनका आंसर हो एटीन, लेकिन यहां पे हमें क्या बोला गया था, तीन पेयर ऑफ नंबर लिखो जिनका सम एटीन हो। ठीक है, मतलब जिनको ऐड करके हमें आंसर सॉरी जिनका सम थर्टीन हो, मतलब ऐड करके हमें आंसर थर्टीन मिले। लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, हमें चार पेयर ऑफ नंबर लिखने हैं जिनका आंसर एटीन हो, लेकिन वो क्या रहेंगे, वो ऐड करके नहीं, सम नहीं रहेंगे। हमारा उसमें क्या करेगा, एक एडिशन रहेगा, मतलब एक का आंसर ऐड करके हमारा एटीन आना चाहिए, और एक का सब्ट्रैक्शन रहेगा, मतलब एक जो रहेगा हमारा एक पेयर उसमें माइनस करके हमारा आंसर एटीन आना चाहिए, और एक जो रहेगा मल्टीप्लिकेशन, मतलब कि उसको हमें मल्टीप्लाई करके हमारा आंसर एटीन आना चाहिए, और एक जो पेयर रहेगा उसमें डिवीजन, मतलब कि डिवाइड करके हमारा आंसर एटीन आना चाहिए। ठीक है, तो हम कैसे लिखेंगे, तो चलते हैं देखते हैं कैसे लिखना है। अब देखो यहाँ पे हमें ब्रैकेट का यूज करने नहीं बोला है। ठीक है, आप देखोगे यहाँ पे ब्रैकेट यूज करने नहीं बोला है, ऊपर वाले नंबर पे हमें यहाँ पे ब्रैकेट यूज करने बोला था, तो हमने ब्रैकेट यूज किया था, तो यहाँ वाले में ब्रैकेट नहीं यूज करते हैं, हम डायरेक्ट लिखते हैं। तो पहला देखो क्या है आपको, पहला हमें है एडिशन। एडिशन में हमें आंसर एटीन लाना है, तो हम चलो लिखते हैं। तो हम पहले लिख सकते हैं, हम पहले लिख देते हैं इलेवन plus seven is equal to हमारा आंसर क्या आ जाएगा एटीन। इलेवन प्लस सेवन तो एटीन ही होता है ना, आपको भी पता है। ओके, ये हो गया फर्स्ट एडिशन कर दिया। अब देखो सब्ट्रैक्शन, तो सब्ट्रैक्शन में हमें एटीन आंसर लाना है, तो हम कैसे लिख सकते हैं, एटीन लाना है तो हम कर सकते हैं ट्वेंटी माइनस टू। तो ट्वेंटी माइनस टू क्या होगा, बीस में से दो आप घटाओगे तो क्या होगा, एटीन होगा। तो यहाँ पे हमारा एटीन। ओके, उसके बाद देखो क्या है आगे, उसके बाद आप आ, हमें मल्टीप्लिकेशन से हमारा आंसर एटीन लाना है। ठीक है, तो आप कोई सा भी मल्टीप्लाई कर दो। अब समझ लो आ, आप मल्टीप्लाई करोगे थ्री को, तो थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन होता है, थ्री सिक्स ज़ार क्या होता है एटीन होता है। तो थ्री मल्टीप्लाई बाई सिक्स भी लिख सकते हो, या तो अगर आप, आप सिक्स मल्टीप्लाई बाई थ्री करोगे, सॉरी सिक्स मल्टीप्लाई हाँ सिक्स मल्टीप्लाई बाई थ्री करोगे तो भी आपका आंसर एटीन आएगा, वो भी आप लिख सकते हो। या तो नाइन मल्टीप्लाई बाई टू करोगे तो भी आपका एटीन आ रहा है। तो कोई सा भी आप नंबर लिखो जिसको मल्टीप्लाई करके आपका एटीन आए। तो हम चलो लिख देते हैं six multiply by three is equal to हमारा आंसर क्या आएगा एटीन। लास्ट में क्या है डिवीजन, क्या बोले हमें ऐसा नंबर लिखना है जिसको डिवाइड करके हमारा आंसर एटीन आए। तो चलो हम लिखते हैं, तो किसको आप डिवाइड करोगे आपका आंसर एटीन आएगा। अब हमें एटीन आंसर लाना है तो तो देखो यहाँ पे अभी हमें हम कौन सा लेंगे नंबर, हम ले लेते हैं चलो thirty six divided by two. तो देखो जब थर्टी सिक्स को आप टू से डिवाइड करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा, देखो टू वन ज़ार टू और हमारा बचेगा वन और यहाँ पे सिक्स, तो टू एट ज़ार क्या होगा सिक्सटीन। तो हमारा जब हम थर्टी सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे हमारा आंसर आएगा एटीन। तो देखो यहाँ पे हमने किया है एडिशन, आंसर है एटीन, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन आंसर है एटीन, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हमारा आंसर है एटीन, यहाँ पे डिवीजन हमारा आंसर एटीन। तो सब में हमने आंसर एटीन निकाल दिया है। ओके, अब हमें क्या लिखना है, इक्वलिटी लिखना है। तो आप इक्वलिटी कैसे लिखोगे, हमें क्या बताना है कि सारे नंबर्स इक्वल है क्योंकि इनका आंसर सेम है। तो पहली इक्वलिटी हम क्या लिख सकते हैं, पहले हम लिखते हैं यहाँ पे हमारा, हमें कितनी इक्वलिटी लिखने बोला गया है, यहाँ पे हमें सबके लिए इक्वलिटी लिखने बोला गया है, हर एक नंबर के लिए। तो चलो हम लिखते हैं, हमारी जो पहली इक्वलिटी रहेगी, तो देखो हमें यहाँ पे सारे नंबर्स की इक्वलिटी लिखने बोला गया, मतलब हमें टोटल चार इक्वलिटी लिखनी पड़ेगी। तो देखो लिखते हैं हम, तो हमारी जो पहली इक्वलिटी रहेगी यहाँ पे हम लिख देते हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ। तो देखो पहले हम क्या लिखते हैं, eleven plus seven is equal to twenty minus two. तो हम यहाँ पे लिख देते हैं eleven plus seven is equal to twenty minus two, twenty minus two, ये हमारी पहली इक्वलिटी होगी। उसके बाद अगली इक्वलिटी हम लिख सकते हैं twenty minus two is equal to six multiply by three, क्योंकि ये सब सेम है। तो twenty minus two is equal to six multiply by three.
तो अभी देखो हम थर्ड हमारी इक्वालिटी लिखते हैं, तो हम क्या करेंगे करेंगे six multiply by three is equal to thirty six divided by two. Okay, तो आप लिख सकते हो यहाँ पे six multiply by three is equal to thirty six divided by two. उसके बाद हमारी अगली इक्वालिटी क्या आ जाएगी, हम यहाँ पे लिख सकते हैं, यहाँ पे हम लिख सकते हैं eleven plus seven equal to is equal to six multiply by three. यहाँ पे हम ये भी लिख सकते हैं क्योंकि ये दोनों भी देखो सेम ही है, ये दोनों का हमने नहीं लिखा था तो लिख देते हैं। तो यहाँ पे आप लिखोगे eleven plus seven is equal to six multiply by three. तो देखो यहाँ पे हमने सारे नंबर्स के लिए के लिए इक्वालिटी लिख दी है। तो यहाँ पे हमारा हो गया problem set fifty four complete. आप I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो आप इसको अच्छे से सॉल्व कर लो और प्रैक्टिस कर लो ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.